आज की इस वीडियो में आपको batane wala hu PhonePe का upi pin change kaise kare बिना एटीएम कार्ड की मदद से। दोस्तों अगर आप भी PhonePe का इस्तेमाल करते हैं तो आपको पता होगा PhonePe का upi pin change करने के लिए आपको एटीएम कार्ड का ज़रूरत पड़ता था पहले, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक नया अपडेट आ गया है। अब जो है यहाँ पे आप बिना एटीएम कार्ड की मदद से अपने PhonePe का upi pin को चेंज कर सकते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं बिना एटीएम कार्ड की मदद से PhonePe का upi pin कैसे चेंज किया जाता है तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों PhonePe का upi pin change करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले तो आपको PhonePe ऐप को ओपन कर लेना है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं ऊपर के साइड में आपको एक प्रोफाइल का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपके PhonePe में जितना भी बैंक अकाउंट लिंक होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। मेरे PhonePe के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही बैंक अकाउंट यहाँ पे लिंक है, तो यहाँ पे एक ही आ रहा है। सिंपली हम यहाँ पे जो है व्यू ऑल पेमेंट मेथड पे क्लिक कर देंगे, आपको भी यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपका ऊपर के साइड में जो बैंक अकाउंट देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं, हमें अपना upi pin को चेंज करना है, सेट करना है और यहाँ पे हमारे पास आधार कार्ड है, हमारा यहाँ पे एटीएम कार्ड नहीं है, तो इसके लिए सिंपली आपको रीसेट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपने upi pin नहीं बनाया तो यहाँ पे सेट का ऑप्शन आएगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन आ गया, पहला ऑप्शन है आधार कार्ड का और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड का। दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड की मदद से आप अपना PhonePe का upi pin को सेट कर सकते हैं या फिर जो है चेंज कर सकते हैं, लेकिन आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में भी लिंक होना चाहिए और आपका नंबर आपके फ़ोन में लगा भी होना चाहिए, तभी ये प्रोसेस काम करता है। सिंपली आपको यहाँ पे जो है इस पर टिक करने के बाद प्रोसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड का शुरू का छः नंबर जो होता है यहाँ पे डालने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पे चलिए हम अपना आधार कार्ड का शुरू का छः नंबर यहाँ पे डाल देते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना आधार कार्ड का शुरू का छः नंबर डाल दिया। अब जो है सिंपली आपको प्रोसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपके आधार कार्ड का ओटीपी यहाँ पे आएगा और ये ऑटोमेटिक ले लेगा। जैसे ओटीपी ले लेता है सिंपली आपको डन वाला बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका बैंक का भी ओटीपी आएगा वो भी ये ले लेगा। सिंपली आपको यहाँ पे ओके वाला बटन पे फिर से क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सेट पिन करने का ऑप्शन आ गया और यहाँ पे जो है हम एक नया upi pin बना सकते हैं अपने आधार कार्ड की मदद से। मुझे जो भी upi pin बनाना है हम सिंपली अपना upi pin यहाँ पे बना लेते हैं। अभी आपने जो नया upi pin बनाया है वो डालने के बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक कर देना है और दोबारा से अपना upi pin यहाँ पे बना लेना है। upi pin बनाने के बाद सिंपली आपको जो है डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं फाइनली आपका upi pin यहाँ पे बन गया बिना एटीएम कार्ड की मदद से। कुछ इस प्रकार से आप भी PhonePe में बिना एटीएम कार्ड की मदद से upi pin को चेंज कर सकते हैं या फिर नया upi pin को बना सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।